नमस्कार, आज हम जिस विषय का अध्ययन करेंगे वो है गणित शिक्षण में जो शिक्षण के उद्देश्य होते हैं। देखिए, बहुत ही ब्रॉड कॉन्सेप्ट है कि उद्देश्य क्यों महत्वपूर्ण है हमारे शिक्षण व्यवस्था में, लेकिन जब हम गणित शिक्षण की बात करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, क्योंकि कई चीज़ें ऐसे हैं कि हम ऑब्जर्व करके भी सीख सकते हैं, लेकिन गणित एक ऐसा तार्किक विषय, एक ऐसी भाषा है जिसको समझने के लिए विशिष्ट उद्देश्यों का एकदम संगठित होना, सुनियोजित होना, वैज्ञानिक होना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। बस हम पिन पॉइंटेड पढ़ेंगे, एक एक वीडियो एक एक उद्देश्यों पर बताऊंगी, लेकिन आज हम बस इतने जानेंगे कि हमें कौन कौन से उद्देश्य यहाँ पे पढ़ने। तो पहला आपका जो उद्देश्य है गणित पढ़ने का वो है ज्ञानात्मक, दूसरा है अवबोधात्मक, तीसरा आपका है अनुप्रयोगात्मक, चौथा है आपका कौशलात्मक, पांचवा है आपका अभिवृत्त्यात्मक, छठा है आपका अभिरुच्यात्मक। ठीक है, प्रमुख रूप से अगर हम देखें कि गणित के शिक्षण में कौन-कौन से उद्देश्य होते हैं, तो हम अगर अध्ययन करें कि कौन-कौन से ऐसा क्षेत्र है जो गणित ऑक्यूपाई करता है, या गणित के कार्यक्षेत्र में बालक के कौन-कौन से गुण आते हैं, किस चीज़ का विकास होता है गणित के अध्ययन से, या बालक उसका किस प्रकार उपयोग करता है, या बालक के लिए क्या ज़रूरी है, अर्थात हम गणित क्यों पढ़ाते हैं, हम कक्षा में गणित का जो गणित के शिक्षण का जो संचालन करते हैं वो क्यों करते हैं, वो यही बताएंगे कौन से आपके गणित के शिक्षण के जो आपके उद्देश्य होंगे। ठीक है, तो गणित का जो पहला पढ़ाने का पहला उद्देश्य होता है, बहुत सारे उद्देश्य होते हैं, लेकिन यहाँ पहला उद्देश्य हम मानते हैं वो कौन सा होता है, ज्ञानात्मक। तो एक टर्म और आप समझिए, जब हम शिक्षण के उद्देश्य पढ़ते हैं तो इसमें दो प्रकार के उद्देश्य पढ़ते हैं, सामान्य और विशिष्ट। ठीक है, तो जब सामान्य जो कहेंगे वो कौन सा होगा आपका, पूरे विषय से रिलेटेड होगा, और जो विशिष्ट होगा वो क्या होगा, आपके प्रकरण से रिलेटेड होगा। ये बार बार मैं आपको इसीलिए बताती हूँ क्योंकि आप इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें कौन सा उद्देश्य किस में लिखना है। तो जब सामान्य उद्देश्यों की बात करेंगे तो भी आप ये पॉइंट्स लिख सकते हैं, और विशिष्ट की बात करेंगे तो भी ये पॉइंट्स। अगर ब्लूम की टेक्सोनॉमी आपको याद होगी तो विशिष्ट उद्देश्यों में उन्होंने तीन पक्ष बताए हैं, कौन कौन से, संज्ञानात्मक, भावात्मक और अनुप्रयोगात्मक। तो फिर आपके इसके छः छः पोर्शन है, ज्ञान, बोध, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण, मूल्यांकन, फिर इसमें है आहरण, अनुक्रिया, अनुमूल्यन, व्यवस्थापन, चारित्रीकरण, इधर आपका है उद्दीपक, फिर लेके आपका जो कौशल का विकास हो जाता है, जो आप कार्य करने की क्षमता जो विकसित हो जाती है। तो बहुत सारी चीज़ें जो आपने ब्लूम की टेक्सोनॉमी में पढ़ी। लेकिन ये हमें देखना है कि यहाँ पे गणित जो शिक्षण है उसमें कौन कौन से आपके उद्देश्य ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब कौन से ऐसे उद्देश्य हैं जिनकी आप अनदेखी नहीं कर सकते। तो उनमें से सबसे पहला उद्देश्य आपका देखा जाए वो है ज्ञानात्मक। तो ज्ञान आप जानते हैं क्या है, justified truth and belief according to Plato. क्योंकि ज्ञान की जो परिभाषा है वो बहुत व्यापक है, इसलिए यहाँ उस ज्ञान को इससे नहीं जोड़ेंगे। यहाँ मात्र क्या है, सूचना, प्रत्यास्मरण इत्यादि। जितने भी उद्देश्य आपके स्मृति स्तर के होंगे, जैसे आ, कोई चीज़ पहचान लेना, किसी चीज़ को आ, याद रखना, या बालक परिभाषा बता दे रहा है, इस प्रकार के अगर उद्देश्य हैं, जो चीज़ें आपने उसको जैसी बताई उस प्रकार से वो अपने व्यवहार से, अपने लर्निंग एक्सपीरियंस से आपको एक्सप्लेन कर दे, तो वो उद्देश्य आपके होंगे ज्ञानात्मक उद्देश्य। फिर होता है दूसरा अवबोधात्मक। तो अवबोधात्मक उद्देश्य वो उद्देश्य है जिसमें क्या आता है, आपका अंडरस्टैंडिंग आता है। तो अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड जो आपका उद्देश्य होगा कि बालक समझ जाए। अब बोध स्तर का चिंतन आप याद करिए, उसमें अन्वेषण करते हैं, व्याख्या करते हैं, और मतलब आप समझ सकते हैं कि अवबोध और ज्ञान में क्या अंतर है। तो जो अंतर बोध और सूचना में है वही अंतर यहाँ ज्ञानात्मक और बोधात्मक उद्देश्यों में भी है। बोध में वो चीज़ें क्या करेगा, वो व्याख्या कर सकेगा कि ऐसा क्यों है, इसके पीछे कारण क्या है, अर्थात वो समझ जाएगा कि हाँ टॉपिक क्या होता है या ये चीज़ क्यों पढ़ेंगे, ठीक। तो यहाँ जो शिक्षक उद्देश्य बनाता है जब बोधात्मक, उसमें यह आएगा कि बालक इस चीज़ की व्याख्या कर सकेगा, इसके पीछे के कारणों को बता सकेगा, अन्वेषण कर सकेगा। अन्वेषण पहला स्टेज होता है मॉरिसन के अनुसार बोध स्तर में, तो वही बोध स्तर का यहाँ पे क्या आप अन्वेषण देखेंगे कि ज्ञान का अन्वेषण यहाँ पे दिमाग में कि जो चीज़ें आपने बताई वो चीज़ें क्या वो अन्वेषित करके नए प्रकार से संगठित करके अपने दिमाग में उसको समझ सकेगा और इस प्रकार कर सकेगा कि उस ज्ञान को वो प्रत्यक्षीकरण के रूप में अपने मस्तिष्क से अपने संप्रेषण द्वारा बाहर निकाले। तीसरा आपका जो है वो है अनुप्रयोगात्मक। तो अनुप्रयोगात्मक उद्देश्य वह उद्देश्य होता है कि ये नहीं कि हम बालक प्रयोग करेगा, बालक उसका यूज जानेगा कि अगर जोड़ पढ़ा तो जोड़ का यूज क्या है। यहाँ आप देखिए बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा कॉन्सेप्ट है समझना, एक एक उद्देश्य आपके अलग अलग से पढ़ाए जाएंगे, लेकिन एक माइंड मेकअप करना है कि शिक्षण के उद्देश्य कैसे पढ़ना है। तो जो अवबोध स्तर का है तो उसमें तो हमने समझ लिया है, व्याख्या करने में आप कुशल हो गए, लेकिन जो आपका अनुप्रयोगात्मक है उसमें आप देखते रहिए कि जो अनुप्रयोगात्मक आपका उद्देश्य है और उसमें आप बालक को ये कर देंगे कि वो ये बता सकेगा इसका यूज़ क्या है, या हम जैसे गणित पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ रहे हैं, गणित का क्या उद्देश्य है, तो वो जान जाएगा कि गणित हमारे समाज में भी बहुत इंपॉर्टेंट है, दैनिक जीवन में बहुत इंपॉर्टेंट है, एक बहुत ही हर क्रिया को करने में गणित का बहुत बड़ा योगदान है। तो उसी प्रकार जब विशिष्ट उद्देश्यों में ये पढ़ेगा पढ़ेगा तो जैसे जान जाएगा कि हमें गुणा गुणा कहाँ कहाँ करना है या हमने किस प्रकार से गुणा का यूज़ करना है। जैसे का का शब्द, इसका इतना, तो कहाँ का लग रहा है तो गुणा हो रहा है, ऐसे बहुत सारी चीज़ें। तो वो उस चीज़ को जान जाता है कि इसका यूज़ क्या है या हम क्यों पढ़ रहे हैं, ताकि भविष्य में जब उस ज्ञान को पुनः संगठित करने का कार्यभार उस बालक पे आए तो वो उसको यूज़ कर सके। इस प्रकार के उद्देश्य आपके अनुप्रयोगात्मक उद्देश्य कहलाते हैं। फिर है कौशलात्मक, तो एज अ कौशल मतलब स्किल की तरह, तो स्किल जो होता है गणित में, जैसे आपने देखा कि मेंटली प्रोसेस इसमें होता है, तर्क शक्ति इसमें बढ़ती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो कौशल संबंधी जो आपके उद्देश्य होते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं गणित में, कि गणित का जो कंटेंट है, जो प्रकरण है, एज अ कौशल लिया जाए कि बालक के अंदर कौशलात्मक विकास आपका निकल आए। क्योंकि जैसे आप जोड़ते हैं तो जोड़ते बहुत सारे लोग हैं, लेकिन कुछ लोग स्पीड से जोड़ते हैं, है ना, लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं उसमें भी गलत कर देते हैं। तो स्पीड एंड एक्यूरेसी दो टर्म आपके आते हैं कि जो आपकी गति है और वो उसकी सत्यता, एक्यूरेसी, तो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और ये कब आएगी, जब आपके कौशलात्मक उद्देश्य आप आपके जो स्टूडेंट है उनके अंदर डेवलप हो जाए। याद रखिएगा गणित में शीघ्रता एवं तीव्रता जो होती है वो तो इम्पॉर्टेंट है, साथ ही साथ एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत जल्दी आप बता देते हैं, लेकिन अगर गलत बताते हैं तो गणित में आप एक सफल शिक्षार्थी नहीं कह जाते। तो यहाँ पे जो कौशलात्मक विकास है वो भी क्या एक बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्य माना जाता है। इसके बाद में अभिवृत्ति, तो अभिवृत्ति और अभिरुचि, तो अभिवृत्ति क्या, उसी वृत्ति मतलब झुकाव, अभिवृत्ति मतलब किसी में वृत्त हो जाना। यहाँ पे गणित की जो अभिवृत्त्यात्मक आपकी जितनी भी चीज़ें हैं वो आप ये समझ सकते हैं, जैसे सूत्रों को आप देखते हैं गणित में सूत्र होते हैं, संकेत होते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उसके प्रति आपकी क्या टेंडेंसी है, आप उसको कैसे लेते हैं या बालक उसको कैसे ऑक्यूपाई कर सकता है या उसका कैसे यूज़ कर सकता है, या वास्तव में जो उसकी उसका आचरण, बालक का पर्टिकुलर अपना जो कॉन्सेप्ट है उस कॉन्सेप्ट से कैसे कोलैप्स करता है, उसकी अभिवृत्ति कैसे होती है उस कंटेंट के प्रति, ये आपके जो उद्देश्य होते हैं वो अभिवृत्त्यात्मक होते हैं। तो अभिवृत्त्यात्मक आपके उद्देश्य भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं गणित शिक्षण में। फिर अभिरुचि जो होती है, अभिरुचि आप जानते हैं, रुचि मतलब वो भी झुकाव होता है, लेकिन अभिरुचि और अभिवृत्ति में थोड़ा सा क्या होता है, डिफरेंस होता है। तो अभिरुचि लेना और उसमें क्या लिप्त हो जाना दोनों अलग चीज़ है। तो अभिरुच्यात्मक उद्देश्य भी आपके गणित के बहुत ही महत्वपूर्ण उद्देश्य माने जाते हैं। ये ऐसे पॉइंट्स हैं जिनको ब्रॉडली डिस्कस करने की ज़रूरत है। ये एक लाइन में आपको नहीं समझ में आएगा, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि हमें किन किन उद्देश्यों का अध्ययन करने की यहाँ पे आवश्यकता है। जब भी हम शुरू करेंगे तो हम निचले स्तर से, जैसे सीढ़ियाँ चढ़नी है लक्ष्य तक पहुँचने के लिए, तो वो सीढ़ियाँ आपके उद्देश्य है। तो एक एक उद्देश्य को पूरा करते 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 क्या हम लक्ष्य तक पहुंचेंगे कि बालक गणित सीख लेगा। और बालक को गणित सिखाना है, क्या बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो हमें जानने की आवश्यकता है। वैसे अगर ये आपका आंसर किसी ने मांगा कि हम, हमें क्या मतलब है कि उद्देश्य पूरे होते हैं या नहीं, हमें तो गणित सिखाना है, बच्चा अगर जोड़ ले रहा है तो बस वो सीख गया, तो जोड़ लेना नहीं इम्पॉर्टेंट है। जोड़ ले रहा है तो आपने जैसा सिखाया, मान लीजिए एक और एक, वन प्लस वन सिखाया तो टू कर लेगा, तो अगर इसमें देखेंगे तो जहाँ भी वन प्लस वन की ज़रूरत पड़ेगी तो वो टू कर लेगा, लेकिन यहाँ क्या वो टू प्लस थ्री भी कर लेगा, वो क्या कर लेगा, उसको समझ लेगा कि हाँ वास्तव में जोड़ क्या है। अब अगर यहाँ देखेंगे तो वो उसका अनुप्रयोग जानेगा कि हम जब सामान लेने जाएं और एक सामान दो रुपए का, एक सामान तीन रुपए का, तो हमें कितना रुपए देना पड़ेगा, तो कितना रुपए देना पड़ेगा, दो और तीन पाँच रुपए देना पड़ेगा। फिर उसके बाद कौशलात्मक, फिर वो क्या होगा, उसके अंदर स्किल डेवलप हो जाएगी इस जो समेशन है आपका, जो प्लस हो रहा है इसके प्रति। इसके बाद क्या अभिवृत्त्यात्मक उसके उद्देश्य होंगे और लास्ट में आपका अभिरुच्यात्मक उद्देश्य होंगे। ये सारे अगर आपने पूरे कर दिए एक गणित कक्षा, गणित के शिक्षण की कक्षा में, तो वास्तव में बालक उन लक्ष्यों को प्राप्त कर लेता है जिसलिए वास्तविक गणित पढ़ाई जाती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये आपका मैटर है, इस पर आपको अध्ययन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और इससे रिलेटेड प्रश्न भी पूछता है, इनडायरेक्टली कंडीशन देके प्रश्नों की भी श्रृंखला हम लेके आएंगे आपके सामने। आप बिल्कुल मत घबराइए, आपके हर पॉइंट को क्लियर करने का प्रयास किया जाएगा। साथ ही साथ ऐसे पॉइंट जो आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूज कर रहे हैं, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उसको डालिए और जिस पे आपको पहले वीडियोस चाहिए। ऐसे भी कई स्टूडेंट है काफ़ी ज़्यादा दिन से तैयारी कर रहे हैं, तीसरा चौथा अटेम्प्ट है, तो मैं नहीं चाहती कि वो उनका टाइम वेस्ट हो कि हाँ वो जो जानते हैं वो भी फिर से पढ़ें। तो आप अपने कंटेंट को जिस पे आपको वीडियोस चाहिए आप उसको कमेंट बॉक्स में डालें, हम उसको बनाने का और आप तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे। इसी के साथ आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।